हेलो स्टुटेंट्स आज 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 आसी 1st Chapter start करते हैं आज आसी Body and Transmission दा जड़ाए suspension system हेलो suspension system की यह आसी किथे you use करते हैं और function कीन है क्यों use किता जानता है types कीन है वो आसी सारा 1st Chapter दे बेच्स स्थेटि करां गे श्टेंशन स्टम केृम हैं तो असी अप्रोक्सी मेटी स्टेख देच देखने हां हर कार दे विच सस्पैंशन सिस्टम लग गाक है और हगे पीसे खाल आ हेचिंखने सा तो असी स्टार्ट करते हैं, सब तो पहले जो study करांगे, वो असी study करांगे functions, वी suspension system ते function कीने, suspension system क्यों use किता जानता है, functions of suspension system ते वेच, सब तो पहला जड़ा function आनता है, it provides cushioning to the vehicle against shocks due to road roughness, while giving a minimum up and down moment to the frame, पहले function दे वेचो की केंदेने, वी suspension system में वोदा काम की है, जदो भी अपा रोड ते move कर दे हैं, इसे वही कर दे वेच, रोड ते move कर दे हैं, ते रोड दी roughness दे कारण, वही कल नूँ चटके लगते हैं, वही कल नूँ शॉक्स लगते हैं, उसी देख्यों हैगा, आपा जद रोड एकदम स्मूथी हुन दी, रोड दे वेच कितना किते roughness हुन दी है, कितो रोड खराब है, या आपा इंटर लॉगिंग टाइस दी कल करते हैं, ओदे वेच भी roughness है, या आपा speed breaker कल कल करते हैं, ओभी एक तरह roughness आगी, जदो भी अपा रोड ते move करना है, जड़ी रो रोड दे नाल जड़ी रहेंगे, बड़ जड़ा उपर वाला पाट है, जिन्हों सी फ्रेम के नहीं है, फ्रेम जड़ा है, ओप डाउन मूव करेगा, जहां अपना वहिकल पूरा आप डाउन मूव करेगा, उन उस अप डाउन मूमेंट नो कट करने ली, या ओप डाउन जड़ा समान प्याए गड़ी जड़ी तक ना पहुंचे, ओदे ली सस्पेंशन सिस्टम साड़ी हल्प करता है, एक तरह कुशन दा कम करता है, जिता सी देख्या होगा, जिए अपने कारां दे वेच, सीटा दे कुशन रखे हों देने, या करां दे वेच, सोफी उत्ते, ब स्पेंशन सिस्टम दा काम भी एही है, वी एक तरह कुशन दा काम करना, जो काट तो काट जड़ा जड़ा रोडशो के, ओ ड्राइवर तक पहुंचे, प्रसेंजर तक पहुंचे, जा अंदर जड़ा समान रखे है, कारगो रखे है, ओदे तक पहुंचे, ऐसी गा पैला फं की काए, शपेंशन सिस्टम दा वी जिन्ना भी वही कल दा वेट फिल हाल आ ही कहना है, वही कल दा जिन्नाभी वेट है, ओ सारे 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 वेट सपोर्ट करता है, असी निजन काली कि ति इंजन x 2 पाट के नद ड़ा रोट सारा फ्रेम उत्ते आ गया, तो बात वेट आगया एक्सल किरेते माउंट ने, एक्सल माउंट ने साथे सस्पेंशन सिस्टम थे, तो सस्पेंशन सिस्टम अगे अटैच ने, वीज दे नाल, इसलिए अपा कह सकते हैं, गड़ी दा जिन्नावी वेट है, ओ सारे दा सारा वेट सस्पेंशन सिस्टम बीयर करता है, मतलब गड़ी अब दोसरा फंक्षन थार्ड फंक्षन जो की गहने ने विट आलवेस मेंटेंडी गृप बिट्वीन टायर एंड रोड ते विचकार हमेशा एक कुंटेक्ट बना के रखना वी सस्पेंशन सिस्टम दा काम में कि जड़ो किते कोई भी वहिकल makes लाने हा उझे ऑपने वहिकल ड़े टायर ने वह रूड दे नाल हमेशा कुंटेक्ट बेंट बिच्रयां आएब शस्पेंशन सिस्टम में करता हैं वहिकल दे टायर नू रूड दे नाल कौनेक्ट करके रखता है जोड के रखता है को बना आगे रखता है अला गनियों देंदा है सिगार थर्ड पॉइंट फॉर्थ पॉइंट दी गाले कर देया इट अलोज दी वहिकल टू टेक टर्न विद मिनिमम रोलिंग अस्पेंशन सिस्टम दा काम किये जदो भी असी टर्न लेने हैं जदो भी वहिकल ड्राइब करते अब बाइब करते हैं टर्न लेने हैं ओधों जड़ी रोलिंग उन्नू कट तो कट करना है सिस्पेंशन सिस्टम दा काम में रोलिंग कट करना मस्टलब की यह जदो असी टायर नू चलने हैं आपा वहिकल बूच लने आ ओधा टायर जड़ा है ओर रोड ते चलता है रोड आपना टेर एक जगा दे को मन लपनता है उन्हों सी रोलिंग केनने हैं जड़ा सस्पेंशन सिस्टम में उस अड़ी किदे चेहलप करता है वह जदो भी अपकोई टर्न लेना है वह दो जड़ी रोलिंगे कट तो कट वे ऐस चीज़े विच सस्पेंशन सिस्टम साड़ी जड़ो है यह जड़ो भी वहिकल ने ड्राइव होना है चल ने यहां आप ब्रेक लगानी है वह दो एक टॉर्क पैदा होनी है वह जिन्नी भी टॉर्क पैदा होनी है और सारी दी सारी सस्पेंशन सिस्टम में बिए करनी है यह ज़िए नेक्स लाइट दे विच सी गड़ी नूँ ड्राइव करांगे या जदो भी अपा ब्रेक लगावांगे ओधों जड़ी टोर्क पैदा होएगी वो सारी दी सारी टोर्क सस्पेंशन सिस्टम आपने उपर बीयर करण गे इस पॉइंट इट प्रवाइड स्कंफर्ट टू उपएंट्स वहीं मतलब वहिकर दे वेच जिन्ने वी उप्यूपेंट्स ने जिन्ने भी परसेंजर बैठे ने ओना सारे आणूं कंफर्ट प्रवाइड करना सस्पेंशन सि यह इसा डी गड़ी दा या suspension system है ओट इफेक्टिव है suspension system effective होएगा जो occupants नुँ comfortable occupants नुँ कोई परशानी नी ओएगी ओ comfort रहांगे अपा बाइग दी भी कर रही है मालों रोड खराब है बट यह अपने बाइग दा अपने road डे road shocks ने वो sarahe day sari वहहिकर तक पौNCHनगे जो वहहिकर तक पौNCHनगे वहहाब तो गे और साठी bodी तक पौNCHनगे साठी हत्था तक पौNCHनगे ओ दि arise can attend जड़ा driver है उन्नुआ फटीग जल्दी होएगी ड्राइबर जड़ा जड़ी थाख जाएगा जदो रोड़ दे शोक जड़े ने और बॉड़ी थाख पहुंचनगे लास्ट फंक्शन बारे उना ने की किया जी इट हो दी वील इन अलाइनमेंट जिनने भी वील ने उनना सारे वील्स नू अलाइनमेंट दे वेचे रखन दे वेचे हेल्प करता है सस्पेंशन सिस्टम जे सस्पेंशन सिस्टम नहीं होएगा चटका लगएगा चटका लगएगा जड़ी वील्स दी जमैटरी है ओ हिल जाएगी बट जे suspension system लगगा है उन्हें वहिकल नूँ चटका नहीं लगगा देना और दे ना लिखते होएगा वील जड़े ने वह aligned रहेंगे, alignments रहेंगे सानू wheel alignment करांदी जल्दी load नहीं पेगी जे suspension system सब्सक्राइब तरही होएगा सेकिंड सिगा जिनना वी वहिकल दा weight है उस सारे दे सारे weight नूँ अने beer करना है थर्ड सिगा टायर दे road दे विचका अरेक grip को ना आगे रखनी है फोर्थ सिगा किसे भी वहिकल नू minimum rolling दे नाल टर्न लेंदे वेचे help करनी टायर नू कुब मन नी देना, roll नी करन देना बिना टायर नू roll किते आपाँ टर्न लेना है वोदे चे help करता है suspension system जदो अपसी गड़ी ड्राइव करते हैं जिनने भी driving या braking torque generate उन दिए वो सारी दी सारी driving दे braking torque नू आपने अंदर absorb करता है suspension system इस तो इलावा अंदर जड़े occupants ने उनना नू एक तरह दा comfort प्रवाइड करता है suspension system लास सिगा जड़े wheel ने ओ alignment दे वेच रेंदे ने यह सी suspension system अच्छा यूज करते हैं next slide दे वेचोना ने की क्या जी sprung weight and unsprung weight sprung weight की ये ते unsprung weight की ये असी पिछली slide जे देखिए दूज्जे point चपा पढ़या सिगा it sports the weight of the vehicle called sprung weight वेच जड़ा suspension system है वो वहिकल दे weight नूँ बियर करता है जिन्नों उसी sprung weight करने है किके उन sprung weight actual दे वेच है कि मतलब वो पूरे वहिकल दा weight है या अद्धे वहिकल दा weight है ओ की चीजे ओ दे बारे पाहुन study करते है sprung weight की ये it is the weight of suspension system and the weight of vehicle which is supported on the suspension system यानिकी springs sprung weight की चीजे केंदे sprung weight suspension system दा आपना पार ते ओदे वेच जे कर आपाँ वहिकल दा weight add कार दिये जड़ा suspension system दे उपर है उन उसी कवांगे sprung weight यानिकी weight of body and chassis plus weight of suspension springs sprung weight की हो गया वही जड़े suspension system लगे ने उनना दा आपना किनना पार है ओदे वेच जे असी body ते chassis दोनना दा weight add करते वांगे ते उस weight नो उसी कमांगे sprung weight तो it is the weight of suspension system and the weight of vehicle which is ported on suspension system प्रंग weight clear हो गया वही it is the weight of suspension system suspension system दा weight मतलब माल लिये जाप आपनी बाइक दी गाल करते हैं बाइक दे वेच suspension system की ये coil spring लगे ने खीके उन्ना दा पार and the weight of vehicle ते वहीकल दा पार जेटा वहीकल दा पार which is ported on the suspension system जेडा suspension system दे उत्ते आंदा प्या है नीचे वला नी जिवेगे टायर ने टायर जेडे ने ओ suspension system दे नीचे लगे ने असी टायर दा पार नी वेच कंक्ल्यूड करना असी ओ पार वेच कंक्ल्यूड करना है जेडा suspension system दे उत्ते पैंदा प्या है कि के spring weight की हो या weight of body and chassis मतलब body दा weight ते chassis दा weight ए दोना दे weight दे वेच असी जदो suspension spring दा weight add करते वांगे त्यों बान जाएगा sprung weight मतलब spring दा पार भी अपा वेच एड़ करना है उन्हों उसी का वांगे sprung weight यह सी गाल करते हैं unsprung weight दी unsprung weight किये it is the weight which is not spotted by the suspension system मतलब गड़ी दे ओ पार्स इसे भी वहिकल दे ओ पार्स जड़े suspension system दे उपर नहीं आंदे उन्हों उसी कहने है unsprung weight उस पार उसी कहने है unsprung weight जिद्दा की टायर होगे टायर जड़े ने वो suspension system दे नीचे ने एक्सल होगे एक्सल भी नीचे वे वील ब्रेक्स डिफ्रेंशियल एज निया चीज जाने सारियां दिया सारियां suspension system दे नीचे लग्यों यह suspension system एनना तो उत्तर हाइट के लगवाया ठीके उन्हों उसी कहने है unsprung weight ते unsprung weight दी definition की होएगी जिनना भी वहिकल दा टोटल पार है जिनना वहिकल दा टोटल वेट है उधे विच्चो सी जे sprung weight नूँ कटा आगांगे ते वो जड़ा weight बचेगा ओएगा unsprung weight और एक्जामपल असी sprung weight पिछे study किता सिगा sprung weight की सिगा मतलब बोडी ते चैसी दा टोटल पार ते अपाँ जियो दे स्प्रिंग दा पार एड़ कर देंदे सिगे उन वोसी कह देंदे सिगे sprung weight असी माल लेया बोडी दा ते चैसी दा पार जड़ा सिगा ओ सिगा ती किलो ते suspension दा पार सिगा चाली किलो दस किलो तोरी असी माल लेया बोडी ते चैसी जड़ी है वो दा weight जड़ा है ओ ती किलो ते जड़े अपा suspension spring लगाए ने ओ दस किलो दे तोटल स्प्रंग weight गड़ी दा किन्ना हो गया चाली किलो बोडी ते चैसी दा पार ती किलो है suspension system दा जड़ा पार है ओ दस किलो है इस करके स्प्रंग weight टोटल किन्ना हो गया 40 किलो ते जड़े असी गल करिए बोडी जड़ी पूरी है कार जड़ी पूरी है ओ कार पूरी प्या किलो दिए टोटल वेट ओफ दी वेहिकल इस 50 किलोग्राम ते और जो आपा जे स्प्रंग weight नूं कटा दिये या विच्चों 40 कटा आता स्प्रंग weight किन्ना से चाली ती प्लस 10 चाली ते पिछे की बचिया 10 किलो एदा मतलब अन्प्रंग weight उस गड़ी दा किन्ना हो या 10 किलो मतलब 10 कि वेच की आगया वील भी आगे टायर भी आगे एक्सल भी आगे डिफ्रेंशियल भी आगया ते बरेका भी आगया मतलब ओ चीजां जड़ियां सस्पेंशन सिस्टम तो नीचे लगयां से गया उनना दे पार नो सी कहता अन्स्प्रंग weight एक एननने नीचे लाइन लिखे जी अन्स्प्रंग weight शुड़ बी एज लो एज पोसिबल तो मिनिमाइज वाइबरेशन वो केंदे अपां अन्स्प्रंग weight नू जिनना काटतों काटत राक सकीए vibrations ओनियां काटतों कियां गड्डी दे वेट इस करके गड्डी नू जदो भी डिजाइन करना है स्प्रंग weight ते अन्स्प्रंग weight नू माइंड चे राके डिजाइन करना है तोई अन्स्प्रंग weight जड़ा है वो काटतों ना चाहिए अन्स्प्रंग weight है कि टोटल weight of the vehicle minus sprung weight of the vehicle ते sprung weight कीए body ते chesty दा पार और अच जिया पाइड कार दिये springs दा पार suspension system दा पार उन उसी करने है sprung weight ते जिय पागया जी brake dip and wind up एवी एक छोटा जा topic है छोटी जी definition ही है बस brake dip दी brake dip की चीजे when brakes are applied to a moving vehicle the nose of the vehicle tends to lower down or dip down thus compressing the front suspension springs this phenomenon is called brake dip तुसी देखे हो हैगा जदो वसी किसे bus देवेच या किसे car देवेच या बाइक देवेच या बाइक देवेच बाइक देवेच बाइक देवेच ब अपनी स्पीड ते कोई वहिकल मूव करता है जेकर एक दम कोई अपा ब्रेक अपलाई करती है इसे भी वहिकल दी ते जड़े passenger अंदर बैठे नहीं जड़ा समान अंदर पर ए वह अग्ये नूँ जान दी कोशिश करता है अग्ये नूँ डिगन दी कोशिश करता है एक चट इस नो सी कहने है ब्रेक डिप ब्रेक डिप की हो या वेन ब्रेक्स अर अपलाईड जदो ब्रेक्स लगाया जान गिया तूए मूविंग वहिकल किसे भी वहिकल नूँ जड़ा मूव करता प्या है दी नोज ओफ दी वहिकल नोज मतलब अगला पार्ट बिलकुल अग्ये व पार्ट फ्रंट वहला पार्ट जिते बोनट होंदा है उलतों कि वहला पार्ट उन्हों सी नोज माल लिया जी ओ नोज है दी नोज ओफ दी वहिकल टेंस तू लोगर डाउं जड़ा वहिकल नोज होएगा ओकी करेगा नीचे नू जान दी कोशिश करेगा लोगर डिप उन दी कोशिश करेगा अधे नाल की होएगा जड़े फ्रंट साइड ते सस्पेंशन स्प्रिंग लगेने उनना दे उत्ते पार पेएगा जदो कोई वहिकल मूव करदा पया स्पीड दे उपर जदो उस स्पीड वले वहिकल ने एकदम रुकना है उदे रुकन दे नाल की होना स्पेंशन स्प्रिंग दे उत्ते पहना है क्यों पहना है वह तो नुकलियर होईगी अभी जदो अपा बैठते यहां अपा बास चीवी बैठे हो मांगे कार चीवी बैठे हो मांगे कताम जिरो ब्रेक वज्जी होएगी असी अग्ये नों मूव कर सकता है तो अगला सब्सक्राइब यहां ब्रेक डिप जदो भी कोई वहिकल स्पीड ते मूव करता है तो एकदम अपानू ब्रेक लगाने यहां ओधा जिना फ्रंट वला पार्ट है ओ नीचे चुक करता है लोवर डाउन जान दी कोशिश करता है ओधे नाल की होंदा है फ्रंट वले जड़े उसी देख्या होएगा अपां जिनों कार दे विच बैठते हैं एकदम जेकर अपां स्पीड अप करती है गड़ीनों ते ऐसी की करते हैं सीड दे नाल पिछे जी जागे लग जानने है जहां फॉर इकजंपल जे बाइक दी गल करिए ऐसी बाइक नो जे रेस देके एकदम क किये वन वहिकल स्टाट्स मुविंगे ड्राइविंग टॉर्क इस अप्लाइड विच टेंट्स तो लिफ्ट दी फ्रॉंट अफ दी वहिकल दस दी सस्पेंशन स्प्रिंग साथ देख सकते हैं जदो एक दम बाइक नो रेस देके कलच छट देयां सटा वहिकल अग्डों ल अग्ड़ा की उन्दा जड़े सस्पेंशन स्प्रिंग ने उडिफ्लेक्ट वह देन पिछे वले उना ते पार बेयां दे इस फिनॉमेना इस कॉल्ड बिंड़ बिंड़ ओ फिनॉमना जिदे विच असी एकदम वहिकल नू स्पीड अप करिये ते सारे दा सारा पार जड़ जोते प्याजवे उन्हों सी कमांगे विंड़ आप विंड़ आप तो बाद अपा गल कर दे हैं सस्पेंशन स्प्रिंग यूज कर दे हैं वह किद्दा देने उनना दा नेचर किये की होना दिया टाइप्स ने उनना बरे अपसी स्टड़ी करते हैं वेरियस टाइप्स ऑफ दे यूज करिए पोनाँ इसरी करceu के ने सस्पेंशन स्प्रिंग के अलगग ताइप स्प्रिंग यवें कर दे हैं ससपेंशन दे वेरियस स सक्सद़ा डिपॉणा किये ताइप मैं अनुगी करते हैं ओगर स्पाइप दा चलिकात ने मिया नियूचा युजा When a sudden load is applied on the spring, it starts vibrating and vibrations dampen with the passage of the time. जदो भी किसे भी spring दे होते, असी एकदम लोड लगानने हैं, वोई भी spring लेली है सी, जदो असी होते एकदम लोड पा दिये, वो वाइब्रेट करना पहनता है. ठीके, and the vibration dampen with the passage of time. जदो जदो भी असी एकदम लोड लगावांगे, ते spring जड़ा है, spring दे होते लोड लगावांगे, वो वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देगा, ते होली होली टाइम पा की होएगा, वाइब्रेशन अपने आप खतम हो जड़ा. So, it absorb road shocks, जड़े suspension springs ने, वो भी अद्द ही कम कर देने, अपा जदो रोड ते जनने याँ, अपा जड़ो किते move कर दे याँ, एक दम जदो चटका लगादा है, वो चटके दे नाल की होंदा है, जड़े suspension spring लगे ने, वो भी वाइब्रेट करना अपने देने, बट टाइम प springs should absorb road shocks quickly and return to original position slowly, हुन असी automotive system दे विच, automobile दे विच, जिनने भी spring यूज करने ने, साननू की चाहिदा है, वे मतलब अपा की चानने है springs तो, वे जे कोई चटका लगे, मालो कोई टोया सिगा, आपा औरे चो कोई बंप सिगा, वो दे विच्चो एक दम वहिकल नू पास किता, जदो असी वहिकल नू अधे विच्चो पास किता, अपा की चानने यावी जड़ा road shock पैदा होया, उन्नू फटा-फट spring जड़ा absorb कर रवे, जड़ा चटका है, उन्नू फटा-फट absorb कर रवे, and return to original position slowly, ते अपनी original position ते holy-oly आवे, for example, जी आप एक spring दी गाले करते हैं, कि spring spring दे उत्या सी एक ball सटी, एक heavy ball सीगी, उन्नू spring दे उत्या, जिदो अपा spring दे उपर आके डगी, spring पूरे पूरा compress हो गया, ओ बॉल जड़ी सीगी, ओ spring दे उत्या आके बैढ़ गी, but जे कर ओ spring भी उन्नी speed दे नाल वापस आता, बॉल ने जंप करके उपर चले जाना सेगा एक spring दे उत्या बॉल अपापा, एक heavy balls नूँ सट्या, ओरे नाल की आया spring compress हो गया, जिदो spring compress हो गया, spring नहीं वापस आपनी जगाते भी आना है, जे ते उन्नी speed दे वापस आपनी जगाते आया, जिन्नी speed दे उन्नी speed दे नीचे गया सिगा, ते उन्ने की करना है, बॉल चैसी एद्धा नहीं चांदे, आटोमोबेल दे वे चैसी चैनने या, भी जड़ा spring हे, जड़ा suspension spring हे, वो compress थे फटा-फट हो गया, बट वापस जड़ा आवे, वो होली-ोली आवे, तान जो जड़ा driver हे, जड़ा passenger हे, जड़ा समान पे आया, उन्नों किसे करांदा चटकान लगे, खीके, तो एक गाल नों तुसी माइंड चे बठालो, वी जड़ा भी अपा suspension spring हे, वो अद्धा-दा होना चाहिए, वी जड़ा road shock नों absorb थे speed थे नाल कर लवे, बट वापस जड़ा original position थे आना हे, वो slowly आवे, अद्धा-दा पा suspension spring यूज करांगे, अग्गो की कहन द जड़ा oscillate करेगा, बहुत जड़ा vibrations करेगा, soft spring मतलब एद्धा-दा spring जिन्नों उसी हाथ ना भी compress कर सती है, उन्हों उसी soft spring करने हा, तुसी पैंदे पेच देख्या हैगा, पैंच जड़ा spring होन्द है, soft spring है, उन्हों तुसी हाथ ना मर्जी compress कर लो, जिन्नी मर्जी काट-फ जिन्हों ना भी ओ, compress हो यंदे है, ठीके जिसी उद्धा-दा spring यूज करांगे, उसी लेट करता रहेगा, कदी compress होएगा, कदी खुलेगा, फिर compress होएगा, फिर खुलेगा, ऐसी soft spring यूज नहीं करना, यह hard और stiff spring gives rough right, जिए अपना hard spring यूज कर रहांगे, वे जड़ा अपन अनना hard होएगा, फिर फोर्स पाईए, जो compress होएगा, जिए अपना wall spring यूज करते हैं, wall वादे भी spring यूज करते हैं, वे बड़े hard spring होएगा, असी एद्धा-दा spring भी यूज नहीं करना, ना बोता soft, ते ना बोता hard, जे बोता soft यूज करांगे, उसा नो हो ली-ोली चटके जिन्दा रेगा, उसीलेट करता रेगा, आते जी आपा hard spring यूज करता होँगे, वो दा कोई फैदा नहीं होना, वो rough राइट देगा, rough राइट मतलब एदा लगे का, जिए spring लग गई नहीं होए, कोई एक रोड लगी होई, उस रोड नो कोई चटका पहनता है नहीं प्या ठीके, तो दो चिज़ां के लिए रोगियां, वी जिड़ा अपा spring यूज करना है, एक ते अपा एदादा यूज करना है, वी जिड़ा compress ते फटा-फटो जवे, बट वापस अपनी जगा ते हो लियो लिया वे, रोड चोग नो absorb ते जल्दी कर दवे, बट वापस हो लियो तो इस करके अपा जिड़ा spring यूज करांगे, वी यूज करांगे, ए मीडियम soft spring is used along with shock absorber इस करके असी जड़ा spring यूज करना है, वी medium soft spring यूज करना है, medium soft, soft होवे, बट medium soft होवे, एना soft होवे भी आराम ना compress हो जगे, ते नाल होदे अपा की यूज करना, shock absorber, अपा suspension system दे शौक अब्जोर्बर भी यूज़ करांगे अग्गे जागे अपा स्टड़ी करांगे शौक अब्जोर्बर वारे एक चीज़ तो नो मैं थे कलियर कार देना भी suspension system अलाग चीज़े, shock absorber अलाग चीज़े, वो असी अगे study करांगे, वी shock absorber असी किन्नों करने हाँ, यह जैसी suspension system ते type 0 study करांगे, वो यह तो बाद अपां गाल करांगे, shock absorber कीज़े, the shock absorber dampens the up and down movement of the spring, this combination provides a comfort right, जड़ा shock absorber है, वो की करता है, जड़ी spring the up and down movement है, उन्नों damp down करता है, उन्नों खतम करता है, जदो भी अपां चटका कोई लगना है, spring ने up and down move करना है, वो spring ने जदो up and down move करना है, उस up and down movement नों खतम करने लिए अपा shock absorber यूज़े करते हैं, जदो भी अपां प्रिंग डिज़े करांगे, उस्टो सा नूज़डी राइड मिलेगी, वो एक comfortable राइड मिलेगी, वो एक वधिया राइड मिलेगी, तो इस गाल नों मैंड़ी चे राख लेना है, जदो भी अपां spring डिज़े करांगे, वो सस्पेंशन सिस्टम, वो medium soft spring हो प्रिंग डिज़े करांगे, वो दे नाल अपां एक shock absorber भी यूज़े करांगे, वो दे नाज़डी राइड मिलेगी, वो comfortable मिलेगी, अग दो सी गल कर देया, spring rate दी, spring rate की चीज़े, it is the softness or hardness of spring, इसे वी spring दी softness या फिर hardness, कोई spring किन्ना soft है या किन्ना hard है, वो सा नुकित्थो पता लग दिये, वो सा नुकित्थो पता लग दिये, spring rate को, ठीके, the load required to compress a spring through one unit of distance is called spring rate, सानू किसे वी spring नू compress करन दे लई, किन्ना लोड चाईद है, वो दिये spring rate, for example, जी अपा किसे spring दी गाले करते हैं, उस spring नू compress करन दे लई, एक इंच करन दे लई, सानू प्या पॉंड वेड चाईद है, ठीके, ते वो दिये spring rate की बनगी 50 pound per inch, मतलब जी अपारे ते प्या point force पामांगे, ते वो एक इंच compress करेगा, जी सानू 2 इंच compress कराना है, सानू 100 pound force पानी पहेगी, ठीके, spring rate कीए, वे सानू किनना load चाईद है, किसे भी spring नू, एक unit distance move गरान दे लई, उनू उसी कहने है, spring rate, more the load required, more is the stiffness of the spring, जिनना जादा, more the load required, जिननी जादा load दी लोड पहेगी, spring उनना जादा stiff होएगा, इस गल नू याद रखना है, more the load required, जिननी जादा load दी लोड पहेगी, spring जिड़ा है, वो उनना जादा stiff होएगा, stiff मतलब stiff अपा कहने है, किसे चीज नू, अक्ड़े होना, जाँ hard होना, stiff मतलब hardness होगी जिनना जादा load अपा चाहिद होएगा, spring दी stiffness उननी जादा ही होएगी, the linear rate spring अच्छा है, किस तो पहले तो हमाई units आजे ना, जिड़े units ने spring rate दे, ओने pound पर inch, किन्ने pound असी force पाई, ते किन्ने inch spring जिड़ा है, ओ compress होया, जा deflect कीता, एदे दो units ने, एक pound पर inch, दूसरा जिड़ा है, ओने newton पर mm, जिड़े किन्ने newton आपा force लगाई, ते किन्ने mm spring जिड़ा सिगाओ, ओने डिफ्लेक्ट कीता, ते जिड़े आपा pound दी गाल कर दे हां, ते pound पर inch, एक inch बिच्छे किन्ना pound force लगानी पाई, ओने spring rate, the units, the linear rate spring has uniform cross section of wire, and will compress uniformly, उन spring भी कही तरहां दे ने, spring rate दे सा आप दे नाल भी spring कही तरहां दे ने, सब तो पहले जड़े spring द पर दे वेच की होएगा, जिड़ा cross section होएगा, और uniform होएगा, and will compress uniformly, मतलब सारे दा सारा spring, for example, एह देखो, एह जिड़ा spring है, एह linear rate spring है, एह वला, एह spring जिड़ा एक नमबर ते, एह सारे दा सारा, एको वरगी वायर तो बने हैं, ते एदा जिड़ा cross section है, ओ सारा एको जिनन से, वो सारे दा सारा सेम है, एन उसी कहने है, linear rate spring, linear rate spring केड़ा है, linear rate spring has uniform, uniform cross section of wire, and will compress uniformly, कैना ने साइड ते लिखे है, constant rate, एदे compress सो होंता, जिड़ा rate है, और constant है, जिड़ा एक किलो पार पाया, एक किलो पार देनाल भी हैंने, उनना ही डिफलेक्ट होना है, उस तो बार mm नीचे चला गया, तो चिरो अपार दो किलो पार आगे और फिर 2 mm नीचे जाएगा, तेन किलो पार आगे, तेन अम्द नीचे जाएगा, एन भी जिड़ो वेड़ा जाना है, एदे डिफलेक्शन दी rate बज जानी है, जा कंप्रेसों दी rate बज जानी है, ओ सेम ही रहनी है, the variable rate spring is made of from a tape by wire through section and it may have increase in coil diameter जिया आप आब वेरियेबर रेट स्प्रिंग दी काल कर देयां दूजे स्प्रिंग spring Video q9 डूसरा सब्सक्राइब डिखे शुव दो क्रोग्रीसिब रेट शुव रेट शुव रेट शुव रेट शुव केने है दा डू और टेपड़ स्परेंज पढ़ती है टेपड़ वायर तो मनेवायगा मतलब वायर धाज़ा ज्ड़ा section होएगा ओ सेम नहीं होएगा it may have increasing coil diameter कोई दायामीटर होएगा increasing होएगा मतलब जडी तार तो spring बने है ना ओ किनारेयां तो तार पतली है holy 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 तार मोटी हो निजानती पिये center चोगे मोटी हो निजानती है फिर holy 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 पतली हो नहीं start हो जानती है बट जडा linear rate spring सीगा ओ सारे दा सारा एक को वर्गा सीगा the advantage of variable rate spring is that it dampens more slowly जी अपा variable rate spring दी काल करते हैं ओधा advantage कीए ओ holy holy damp down होंद है ठीके सानूव अपने वही कर देवेच चाईदा भी आही है तो यह अद्दा दापा spring यूज करिए जडा अब शौग नो अब्जोव थे फटाफट काल लवे बट वापस अपनी original position थे holy holy आवे तो एकसी गा linear rate एकसी गा variable rate लिनियर रेट मतलब जीडा एकदम कठे दा कठा सारे दा सारा compress होएगा variable rate देवेच अधानी होएगा variable rate देवेच जीडा उपर वाला पाट हो जल्दी compress होएगा ते नीचे वाला पाट होली होली compress होएगा वेरियेबर रेट देवेजिटी जड़ा कोईल डायमेटर है ओ अलाग गे लिनियर रेट देवेजिटी जड़ा कोईल डायमेटर है सेम है इसको बाद आंदे टाइपस ऑफ सिस्पेंशन स्प्रिंग्स तो आज दे लेक्छर चैसी जिनना स्टड़ी किता ओ चंगी तरहां किन्ने तरहां देने, लीफ, कॉयल, टॉर्शन बार, एर्ट स्विरिंग, एना कल्ये बारे डिटियर्च स्टडी करांगे, तो आज ली एन नहीं, थेंक यू.